कि हैं अग्याव प्रेंट्स मैं सेल्फ सुभम राज चौदरी फ्रेंट्स आज में कापी दिनों बाद मेरे दिमाग कुछ आइडियेस आ रहे थे तो मैंने का क्यूं ना कुछ न्यू ट्राइब के जाए तो फ्रेंट्स मैं आज प्यास से ड्रोइंग बनाने वाला हूं तो और शें किस तरह से प्यास से ड्रोइंग बनाऊंगा आपको मैं वीडियो में आंगे बताऊंगा तो प्लेज आप वीड़ो कुरël देगे अब मेरे चैनल पर न्यूear है तो आप मेरे चैनल प्यून सascribe करें और वीडियो पसंद आएक जान्यंग प्रेंग से ऊप्रेंगा और दो बिरस चाहिए फ्रेंट्स मेरे पास दो बिरस एक प्याज है फ्रेंट्स प्याज से पेंटिंग बनाने से पहले हम प्याज को छीलेंगे छीलने बाद फ्रेंट्स हम इसका रस निकालेंगे रस निकालने के बाद फ्रेंट्स हम प्याज बनाएंगे फ्रेंट्स मैंने पहले सी रस निकाल के रखा है जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने कटोरी पे पहले से ही रस निकाल के रखा है तो फ्रेंट्स अब मैं किस तरह से प्यास से पेंटिंग बनाऊंगा यह आप देखें और मेरे चैनल पर न्यूँ है फ्रेंट्स तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक् झाल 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 हेलो प्रेंस अब मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने प्यास से रखते हैं अब मैं यह डिब्बी लाया आप इसे जला लूँगा प्रेंस अब आप देखेंगे कि मैं कैसे प्याज के रख को बाहर निकालता हूं देखना आप किस तरह से सो यह भी जल जाता है यह बहुत ही खदरनाक हो सकता है यह बच्चों के लिए नहीं है तो फिरंस अगर आप निव यूटूबर हैं तो आप यह ऐसे ट्राइब मत करें यह आप देख सकते हैं अब काईस बताएं आप कि हम क्या डो किये हैं इसे पेंटिंग बनाए हैं यह आप देख सकते हैं हुआ है यह आप यह आप देखिंगी यह किस तरह से मैं निकाल रहा हूं देखिए प्याच का जो कलर है वो किस तरह से उभर कर वाहर आ रहा है यह वो किस तरह से उभर कर वाहर है इसे अब हम साइड में लखते हैं तो आपने देखिए कि मैंने किस तरह से गड़ेश भगवान को प्याच से ट्रो किया है प्याज के रस्त मेंने complete गड़े इस भगवान को बनाया है ये पूरा आप जो देख रहे हैं प्याज का रस्त का है तो कैसा लगा फिरन्स आपको वीडियो मेरा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लीज वीडियो को लाइक शेयर सस्क्राइब करना ना भूलें फिरन्स अब हम यहाँ पर मैं अपना नाम लिखूंगा अब एक बार हम फिर इसे मैंने ये रखा टिवडी को और एक बार फिर फिर फिरन्स अपना नाम आप सभी को विडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो फिलीज वीडियो को लाइक से सस्क्राइब करना ना भूलें थैंक यू फिरन्स